स्टूडेंट्स, मेरा नाम मोहम्मद Kashan है। लर्न chemistry with Kashan के चैनल पर आपको खुश आमदीद किया जाता है। उम्मीद करता हूं कि आप सब ने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है, लेकिन अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि नई से नई अपलोड होने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहे। आज हमने पढ़ना है paramagnetic और diamagnetic सब्सटेंसेस क्या होती हैं, लेकिन इससे पहले हम मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी पढ़ चुके हैं। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी हमारे पास क्या है कि जितने नंबर ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल आपस में इंटरमिक्स करेंगे उतने ही हमारे पास क्या है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल प्रोड्यूस होते हैं, और उनमें से हाफ की एनर्जी लो होती है जिनको हम बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बोल देते हैं, और हाफ मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स की एनर्जी ज़्यादा होती है उनको हम क्या बोल देते हैं एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। लेकिन इससे पहले हमने वीबीटी को पढ़ा है, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी हमें ये चीज़ नहीं बताती थी कि जब मॉलिक्यूल्स बन जाते हैं तो उनका magnetic field में क्या इफेक्ट होगा, कि आया कि वो magnetic field की तरफ अट्रैक्ट होंगे या रिपेल होंगे। इस चीज़ को वीबीटी ने एक्सप्लेन नहीं किया था, इस चीज़ को हमें मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी ने एक्सप्लेन किया था। उसने क्या कहा था कि हमारे पास जो सब्सटेंसेस होती हैं वो दो तरह की होती हैं। वो क्या होती हैं कि या तो हमारे पास paramagnetic सब्सटेंसेस होती हैं या क्या होती हैं diamagnetic सब्सटेंसेस होती हैं। तो चलिए देखते हैं हम कि paramagnetic और diamagnetic सब्सटेंसेस क्या होती हैं। तो फर्स्ट ईयर की chemistry का पेज नंबर है 182, ये आप निकाल लें। तो सबसे पहली जो हमारे पास टाइप है वो क्या है, paramagnetic सब्सटेंसेस। Paramagnetic सब्सटेंसेस वो होती हैं कि जिनके वैलेंस शेल में क्या होते हैं, unpaired electrons होते हैं। क्या होते हैं, unpaired electrons होते हैं। जब unpaired electrons होने की वजह से उनका magnetic field क्या होगा कि वो उसका कुछ ना कुछ magnetic field होगा, लेकिन जब हम उसके ऊपर external magnetic field अप्लाई करेंगे तो वो क्या करते हैं, वो unpaired इलेक्ट्रॉन अट्रैक्शन शो करते हैं कि हमारे पास जो unpaired इलेक्ट्रॉन है वो external magnetic field की तरफ अट्रैक्शन शो करते हैं। तो paramagnetic सब्सटेंसेस हमारे पास वो होती हैं कि जब हम उसके ऊपर magnetic field अप्लाई करें तो वो क्या करें, अट्रैक्शन हो, उनकी अट्रैक्शन हो magnetic field की तरफ, तो उसको हम क्या बोलेंगे, paramagnetic सब्सटेंसेस। और उसके लिए एक कंडीशन है, वो कंडीशन क्या है कि उनके वैलेंस ऑर्बिटल में unpaired electrons होने चाहिए, क्योंकि अगर हमारे पास unpaired electrons होंगे तो ही हमारे पास क्या है, उनका magnetic field की तरफ अट्रैक्शन होगी। इसकी एग्जांपल हमारे पास क्या है, ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल, इसके वैलेंस शेल में unpaired electrons होते हैं तो ये क्या होंगे, ये magnetic field की तरफ अट्रैक्ट होंगे, तो इसको हम बोलेंगे paramagnetic सब्सटेंसेस। इसके बाद हमारे पास एल्यूमिनियम है, क्रोमियम है, आयरन ऑक्साइड है, ये सारी हमारे पास क्या है, ये हमारे पास paramagnetic सब्सटेंसेस की एग्जांपल्स हैं। इसके बाद हमारे पास जो दूसरी टाइप्स आ जाती है वो क्या है, diamagnetic सब्सटेंसेस। अब ये diamagnetic सब्सटेंसेस ये paramagnetic सब्सटेंसेस के ऑपोजिट है। ऑपोजिट किस तरह है कि इनके वैलेंस शेल में क्या होंगे, paired electrons होंगे, इनके वैलेंस शेल में paired electrons होंगे। जब वो paired electrons हैं तो वो क्या है, हम external magnetic field अप्लाई करेंगे तो वो क्या करेंगे, वो वीकली रिपेल करेंगे। वो क्या करेंगे, वीकली रिपेल करेंगे। वीकली रिपेल करने की वजह से हम उसको क्या बोल देंगे कि ये diamagnetic है। अब diamagnetic के जैसा कि नाम से ही ज़ाहिर है डाया, डाया का मतलब है दो, तो इनके जो वैलेंस शेल में electrons होंगे वो क्या होंगे, वो paired electrons होंगे। उनकी स्पिन आपस में ऑपोजिट होगी कि जब हम उसके ऊपर external magnetic field अप्लाई करेंगे तो वो क्या करेंगे, वो रिपेल करेंगे। तो ऐसे सब्सटेंसेस जिनके वैलेंस शेल में paired electrons होंगे तो उसके ऊपर अगर हम magnetic field अप्लाई करेंगे तो वो क्या करेंगे, वो उस magnetic field को रिपेल करेंगे। तो इस हमारे पास इस कैटेगरी को क्या बोलेंगे, diamagnetic सब्सटेंसेस। इसकी एग्जांपल क्या है कि अगर ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन ले लेती है, क्या है, अगर ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन ले लेती है या जो दो electrons हैं वो डोनेट कर देती है, तो दोनों केसेस में हमारे पास क्या है, वो diamagnetic सब्सटेंसेस के तौर पर बिहेव करेगी। अगर ऑक्सीजन के ऊपर कोई चार्ज नहीं है, ना इलेक्ट्रॉन लिया है ना दिया है, तो वो क्या हो गए, paramagnetic. लेकिन अगर ऑक्सीजन जो है वो दो इलेक्ट्रॉन ले लेती है या दे देती है तो उस केस में हमारे पास वो ऑक्सीजन क्या बन जाएगी, diamagnetic substance बन जाएगी। इसकी दूसरी एग्जांपल है हमारे पास copper, बिस्मथ और gold. ये सारी एग्जांपल किसकी हैं, diamagnetic सब्सटेंसेस की। तो चलिए इसकी एग्जांपल अगर हम देखते हैं कि ऑक्सीजन का मालिक्यूल है, इसको को ऑक्सीजन के मालिक्यूल में अगर हमसे पूछा जाए कि ये paramagnetic सब्सटेंस है या diamagnetic सब्सटेंस है तो इसको हम कैसे एक्सप्लेन करेंगे। तो ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना है, 8। ये इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है one S two, two S two, two P X में दो इलेक्ट्रॉन, टू पी वाई में एक इलेक्ट्रॉन और टू पी जी में एक इलेक्ट्रॉन। अब ये आपस में एटॉमिक ऑर्बिटल हैं, ये आपस में इंटरमिक्स करेंगे और हमारे पास क्या है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना देंगे। अब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कैसे बनाएंगे कि पहला शेल ये वन एस टू, ये तो शेल हो गया कंप्लीट, ये तो ओवरलैपिंग में या बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। लेकिन इसके बाद हमारे पास क्या आते हैं कि ये टू एस के इलेक्ट्रॉन, ये वैलेंस शेल है तो ये हमारे पास क्या है, ये टू एस का एक ऑर्बिटल है, ये टू एस का दूसरा ऑर्बिटल है। अब चूंकि एस ऑर्बिटल की एनर्जी कम होती है, यहाँ पे हमारे पास एनर्जी ऑर्डर है, इस तरफ एनर्जी इंक्रीज कर रही है, इस तरफ क्या कर रही है, एनर्जी इंक्रीज कर रही है, तो टू एस की एनर्जी कम होती है, लिहाजा हम इसकी डायग्राम जो है वो नीचे ड्रा करेंगे। अब ये टू एस का एक ऑर्बिटल आ गया, ये दूसरी ऑक्सीजन का टू एस ऑर्बिटल आ गया, दोनों में क्या है, ये दो दो इलेक्ट्रॉन है, तो दो दो इलेक्ट्रॉन मैंने फिल कर दिए। अब ये क्या है, दो एटॉमिक ऑर्बिटल हैं, दो ही मेरे पास क्या है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल प्रोड्यूस हो जाएंगे। एक की एनर्जी कम होगी जिसको मैं क्या बोल दूंगा, bonding molecular orbital, bonding molecular orbital, और जिसकी एनर्जी ज़्यादा है उसको क्या बोलूँगा, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अब मैंने इसके अंदर electrons फिल करने हैं, तो electrons कैसे फिल करूंगा कि हमारे पास ये दो electrons ये हैं, दो electrons ये हैं, टोटल कितने electrons हैं, चार electrons. अब मैं दो electrons यहाँ पे आ जाएंगे जिनकी एनर्जी कम है। अब मेरे पास दो इलेक्ट्रॉन रह गए हैं, टोटल चार इलेक्ट्रॉन थे, तो वो दो इलेक्ट्रॉन किधर आ जाएंगे, वो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में आ जाएंगे। ये तो थी हमारे पास एस ऑर्बिटल की डायग्राम के, जब एस ऑर्बिटल एस ऑर्बिटल के साथ ओवरलैपिंग ये करता है तो हमारे पास ये डायग्राम बनेगी। अब हमारे पास रहती है कि ये two p x, two p y और टू पी जी ऑर्बिटल, ये भी तो आपस में ओवरलैप कर रहे हैं, ये भी तो वैलेंस ऑर्बिटल हैं। अब ये कैसे ओवरलैप करेंगे कि ये टू पी एक्स ऑर्बिटल, ये टू पी वाई और two p z, two p x में हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन है, वो ये दो इलेक्ट्रॉन, बाकी में क्या है एक एक इलेक्ट्रॉन। ये तो हो गया एक ऑक्सीजन एटम का। तो दूसरी ऑक्सीजन हम मालिक्यूल बढ़ रहे हैं ऑक्सीजन का, तो दूसरी ऑक्सीजन क्या है सेम उस तरह उसकी भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऐसे होगी। अब मेरे पास क्या है कि टोटल ये कितने एटॉमिक ऑर्बिटल हैं, तीन ये एटॉमिक ऑर्बिटल हैं, तीन ये एटॉमिक ऑर्बिटल हैं, टोटल छह एटॉमिक ऑर्बिटल हैं। तो छह एटॉमिक ऑर्बिटल जब आपस में इंटरमिक्स करते हैं तो हमारे पास मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी कहती है कि जितने नंबर ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल आपस में इंटरमिक्स करेंगे उतने ही हमारे पास क्या है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल प्रोड्यूस होंगे। ये छह एटॉमिक ऑर्बिटल हैं तो हमारे पास जितने छह ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल प्रोड्यूस होंगे। ये तीन जो हैं ये बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हो जाएंगे, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, और तीन उसमें से क्या हो जाएंगे जिनकी एनर्जी हाई होगी उसको क्या बोल देंगे, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अब मैंने इसके अंदर electrons फिल करने हैं। Electrons क्या हैं, यहाँ पे मेरे पास चार इलेक्ट्रॉन है, चार इलेक्ट्रॉन ये हैं, तो मेरे पास टोटल आठ इलेक्ट्रॉन है। तो अब सबसे पहले जिसकी एनर्जी कम होगी इलेक्ट्रॉन उसमें फिल होंगे। मेरे पास बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की एनर्जी कम है तो क्या है, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ जाएंगे, इसमें फिल कर देंगे। टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हैं, चार ये और चार इस ऑक्सीजन के, टोटल आठ इलेक्ट्रॉन है। बाकी कितने रह गए, छः। अब एक इलेक्ट्रॉन इसमें आ जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन इसमें आ जाएगा, लेकिन अगर मेरे पास और इलेक्ट्रॉन है तो फिर क्या है, अब मैं दोबारा एक एक इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, क्योंकि एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम दो electrons आते हैं। अब मेरे पास टोटल कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, छह इलेक्ट्रॉन हो गए। अब ये दोनों ऑर्बिटल इनकी एनर्जी क्या है, सेम, जैसे इन ऑर्बिटल की एनर्जी सेम है, एक एक इलेक्ट्रॉन पहले फिल किया था, अगर इलेक्ट्रॉन बच जाता है तो फिर क्या है, वो electron पेयर्ड हो जाएंगे। अब इन दोनों ऑर्बिटल्स की ये पाई टू पी वाई और pi star two p z, ये दोनों की एनर्जी क्या है, सेम है। तो मेरे पास दो इलेक्ट्रॉन है, पहले एक इलेक्ट्रॉन इसमें आएगा और फिर क्या है जो एक इलेक्ट्रॉन इसमें आएगा, क्योंकि दोनों की एनर्जी सेम है तो मैं एक एक करके इलेक्ट्रॉन फिल करूंगा। मेरे पास आठ इलेक्ट्रॉन पूरे हो गए, छह बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में आ गए और दो किस में आ गए, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में। बाकी ये sigma star two p z मेरे पास, sigma star two p x मेरे पास क्या है, एम्प्टी रहेगा। अब मेरे पास यहाँ पे आ जाते हैं कि paramagnetic सब्सटेंसेस। मैंने कहा था कि हमारे पास अगर unpaired electrons हैं, क्या है, unpaired electrons हैं, ये unpaired electrons हैं, इनके एटॉमिक ऑर्बिटल में क्या है हमारे पास unpaired electrons हैं। तो अनपेयर्ड होने की वजह से ये क्या होंगे, जब इसके ऊपर हम external magnetic field अप्लाई करते हैं तो ये हमारे पास क्या होंगे, ये अट्रैक्ट हो जाएंगे उस external magnetic field के। तो ये हमारे पास कौन सी ब्रांच आ जाएगी इसकी, ये paramagnetic substance आ जाएगी। तो ऑक्सीजन हमारे पास किसकी एग्जांपल है, ये paramagnetic है। Paramagnetic क्यों है? क्योंकि हमारे पास क्योंकि हमारे पास क्या है, ये unpaired electrons हैं और हमारे पास unpaired इलेक्ट्रॉन होने की वजह से जब उसके ऊपर magnetic field अप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएंगे, ये अट्रैक्शन शो करेंगे उस external magnetic field के, उस एक्सटर्नल मैग्नेट के, तो ये हमारे पास क्या हो जाएंगे, ये paramagnetic सब्सटेंसेस हो जाएंगे। लेकिन इसकी ऑक्सीजन की दूसरी हम कंडीशन देखते हैं कि अगर ऑक्सीजन के ऊपर माइनस टू चार्ज हो, माइनस टू का मतलब क्या है, इसने दो electrons ले लिए हैं। जब दो electrons ले लिए हैं तो हमारे पास क्या है कि यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, एक इसी तरह दूसरी ऑक्सीजन के टू पी वाई ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन क्या है यहाँ पे आ जाएगा। अब टोटल electrons कितने हो गए, पांच इलेक्ट्रॉन ये और पांच इलेक्ट्रॉन क्या हो गए ये, टोटल electron दस हो गए, छः यहाँ पे आ गए, दो क्या यहाँ हो गए, यहाँ पे आ गए। अब मेरे पास जो इलेक्ट्रॉन माइनस टू चार्ज आया है कि ये क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन माइनस टू के दो electrons लिए थे, पहले चार थे, अब यहाँ पे कितने हो गए आठ, अब मतलब यहाँ कितने हो जाएंगे पाँच इसके पाँच इसके, टोटल दस electrons हो जाएंगे। तो छः यहाँ पे आ गए, दो यहाँ पे, बाकी कितने रह गए, दो इलेक्ट्रॉन जो उसने लिए हैं वो क्या आ जाएंगे, वो यहाँ पे आ जाएंगे। अब electrons यहाँ पे क्या हो जाए, यहाँ पे उनकी पेयर्ड स्पिन होगी, electrons पेयर्ड स्पिन हो गए, तो पेयर्ड स्पिन होने की वजह से वो क्या है, ये पेयर्ड स्पिन हो गए और वो external magnetic field के अगेंस्ट क्या करेंगे, वो रिपेल्शन शो करेंगे, वो रिपल्शन शो करेंगे, तो उसको हम क्या बोलेंगे, diamagnetic सब्सटेंसेस। तो अगर ऑक्सीजन हमारे पास उसके ऊपर माइनस टू चार्ज आ जाता है तो ये कौन सी कंडीशन हो जाएगी, ये हमारे पास ऑक्सीजन माइनस टू क्या हो जाएगा, diamagnetic, ये क्या हो जाएगी, diamagnetic सब्सटेंसेस। और ये external magnetic field को क्या करते हैं, ये रिपेल करेंगे। लेकिन अगर मेरे पास क्या है, ऑक्सीजन के ऊपर प्लस टू चार्ज है, क्या है, ऑक्सीजन के ऊपर प्लस टू चार्ज है। अब पहले इसकी ये तो था ना माइनस टू वाला केस, अब प्लस टू का मतलब क्या है, इसने दो electrons दे दिए हैं। जब दो electrons दे दिए हैं, अब जब इसने दो electrons दे दिए हैं तो मतलब क्या है कि यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। अब मेरे पास कितने electrons रह जाएंगे, तीन electrons रह जाएंगे, वो यहाँ से electrons खत्म हो गया। अब मेरे पास टोटल कितने इलेक्ट्रॉन हैं, तीन ये और तीन ये, कितने हो गए, छह इलेक्ट्रॉन, तो वो सारे के सारे बॉन्डिंग में आ जाएंगे, यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन नहीं रहेगा कि तो फिर हमारे पास ऑक्सीजन अगर उसके ऊपर पॉजिटिव टू चार्ज है तो ये कौन सी हो जाएगी, ये भी diamagnetic की एग्जाम्पल है। ये क्या है कि diamagnetic, इसमें भी electrons क्या हो गए, सारे के सारे पेयर्ड हो गए, अनपेयर्ड हमारे पास नहीं है इलेक्ट्रॉन। अगर unpaired electron नहीं है, हमारे पास paired electrons हैं, तो ये external magnetic field के अगेंस्ट क्या करेंगे, ये रिपल्शन शो करेंगे। तो हमारे पास ये सारी थी कि paramagnetic सब्सटेंसेस क्या होती हैं और diamagnetic सब्सटेंसेस क्या होती हैं। अगर ऑक्सीजन के ऊपर कोई चार्ज नहीं है तो वो क्या होगी, paramagnetic सब्सटेंसेस। अगर ऑक्सीजन के ऊपर क्या है, माइनस टू चार्ज है, मतलब दो electrons ले लिए हैं तब भी ये पेयर्ड हो जाते हैं, अगर दो electrons ये दे देते हैं तब भी ये क्या हो जाएंगे, paired electron यहाँ पे रह जाएंगे, जो कि ये डायग्राम मैंने ड्रा की है। तो हमारे पास ये दोनों केसेस क्या हो जाएंगे, ये हमारे पास दोनों diamagnetic सब्सटेंसेस की एग्जांपल हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको बाकी लोगों से ज़रूर शेयर कीजिएगा। शुक्रिया।